Jaipur में आज से दो दिन पानी की सप्लाई पूरी तरह से बंद रहेगी। आज शाम चार बजे से 24 घंटे का शटडाउन रहेगा। Jaipur शहर में 6 फरवरी को सुबह पानी की सप्लाई एक बार फिर से शुरू होती हुई दिखाई देगी। राजधानी के सभी पंपिंग स्टेशन फिलहाल पूरी तरह से बंद रहेंगे। इसी खबर पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए हमारे सहयोगी नरेश शर्मा हमारे साथ जुड़ गए हैं। नरेश, कह सकते हैं कि आज से दो दिन के लिए पानी की सप्लाई राजधानी Jaipur में पूरी तरह से बंद रहेगी। आप जहां पर मौजूद हैं वहां पर क्या कुछ स्थितियां बनी हुई है, लोगों की क्या कुछ प्रतिक्रिया इसको लेकर सामने आ रही है?
देखिए, गर्मियों में Jaipur में पानी की सप्लाई है वो निर्बाध हो, किसी तरह की दिक्कत ना हो। ऐसे में अभी जो Jaipur की कुछ जगह है, कुछ पॉइंट है बीसलपुर प्रोजेक्ट के तहत जहां मेंटेनेंस की ज़रूरत है। ये एनुअल मेंटेनेंस होता है और उसका कारण ये है कि ताकि भविष्य में किसी तरह की दिक्कत ना हो। क्योंकि Jaipur में जो पानी है वो बीसलपुर प्रोजेक्ट के तहत आता है, ऐसे में शटडाउन दिया जाएगा आज शाम को चार बजे से, यानी आज सुबह जो सप्लाई हुई है उसमें कोई दिक्कत नहीं है। शाम को चार बजे से शटडाउन होगा, यानी कि Jaipur के तमाम जो पंपिंग स्टेशन है जिनसे पानी सप्लाई होता है घरों में, विभिन्न इलाकों में, वो पंपिंग स्टेशन बंद रहेंगे और उसके बाद तमाम जगह मेंटेनेंस का काम किया जाएगा। और मेंटेनेंस के काम की हम बात करें तो उसमें चाहे वॉल्व चेंज करने की बात हो, पाइपलाइन कहीं गड़बड़ हो तो उसको ठीक करने की बात हो, कहीं पे जो बिजली सप्लाई है उसको लेके दुरुस्त करने की बात हो, तो ऐसे तमाम काम होते हैं जो पेंडिंग है, तो उनको समय रहते उनको ठीक किया जाएगा। तो ऐसे में आज शाम को चार बजे से लेके अगले चौबीस घंटे तक ये मरम्मत का काम चलेगा। ये मेंटेनेंस का काम, चाहे वो अमानी शाह की बात करें, चाहे जवाहर सर्किल की बात करें, चाहे रामनिवास बाग की बात करें, जहां प्रमुख जो पंपिंग स्टेशन है वहां पे चूँकि पंप स्टेशन बंद रहेंगे, मेंटेनेंस का काम चलेगा, तो ऐसे में पूरे Jaipur शहर में पानी की सप्लाई नहीं होगी। अब जो पानी की सप्लाई है वो 24 घंटे बाद, यानी आज शाम को चार बजे बंद होगा और 24 घंटे तक ये काम चलेगा। उसके बाद 6 तारीख को, यानी परसों की बात करें, परसों सुबह से सप्लाई है वो दुरुस्त हो पाएगी। हालांकि इसके लिए जलदाय विभाग ने काम किया था कि दो दिन तक, यानी आज सुबह और कल जो बीता हुआ कल है, वहाँ पानी की सप्लाई वो दस फीसदी बढ़ा दी थी ताकि लोग पानी को इकट्ठा करके रख सके अगले दो दिन के लिए। हालांकि जहां ज़रूरत पड़ेगी वहां पे टैंकर से पानी सप्लाई करने की कोशिश की जाएगी, लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि बड़ा शहर है, बड़ी आबादी है और ऐसे में चूंकि दो दिन अगर पानी नहीं आएगा तो समस्या भी होगी। और ये मेंटेनेंस का जो काम है ये हमेशा जो है एक एनुअल मेंटेनेंस के तहत होता है। हमेशा जब ज़रूरत होती है तो इस तरह का एक शटडाउन लिया जाता है। लेकिन इससे पहले जितने शटडाउन होते हैं वो अलग अलग इलाकों के हुए हैं।
ये पहली बार है लंबे वक्त बाद जब पूरे शहर की जो सप्लाई है वो बंद रहेगी और 24 घंटे तक यानी दो दिन तक पानी Jaipur में नहीं आएगा। हालांकि कई जगह दिक्कत होगी, लेकिन इसके बावजूद लोगों ने कोशिश की है कि घर पे स्टोरेज किया जा सके, लेकिन ये संभव नहीं है कि हर किसी के घर में इस तरह की व्यवस्था हो। ऐसे में जलदाय विभाग के अधिकारी भी इस बात की कोशिश करेंगे कि जिन निचले इलाकों में या घनी आबादी वाले इलाकों में जहां पानी की दिक्कत सबसे ज़्यादा हो सकती है, वहां पे कुछ वैकल्पिक व्यवस्था की जाए।
हम्म। बिल्कुल नरेश, कुल मिलाकर कह सकते हैं कि 24 घंटे के लिए कुछ परिवारों को यहाँ पर परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। कुछ परिवार ऐसे हैं जहाँ पर आपने सही कहा कि वो स्टोरेज करके पानी को नहीं रख सकते, तो वहाँ पर कुछ किल्लत ज़रूर हो सकती है। लेकिन इस 24 घंटे के बाद में आगामी दिनों में जब गर्मी बढ़ती हुई दिखाई देगी तो इस दौरान पानी की किल्लत ना हो, इस वजह से कह सकते हैं कि वाकई ये बहुत सही फैसला सही वक्त पर लिया गया है।
देखिए, जब भी चूँकि Jaipur में गर्मियों में सबसे ज़्यादा दिक्कत होती है, उस समय पानी की सप्लाई में कोई दिक्कत ना हो तो ऐसे में ये ये ज़रूरी होता है कि मेंटेनेंस है वो ऐसे समय में लिया जाए जब सप्लाई की ज़रूरत कम हो।
हम्म। जी।
तो चूँकि गर्मियों में ऐसा वक्त नहीं हो, ऐसा वक्त उचित नहीं होता जब दो दिन पानी की सप्लाई बंद कर दे, मेंटेनेंस का काम करे, क्योंकि वो ऐसा समय होता है सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है और ऐसे में लोग जो है वो सड़कों पर उतर सकते हैं।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
तो ये एक कहें रणनीति के तहत ये काम किया गया है कि जब चूंकि थोड़ा सर्दी का मौसम है, पानी की ज़रूरत अपेक्षाकृत कम होती है और लोगों को पहले से सूचना दे दी गई है, तो ऐसे में कोशिश की जाएगी कि परेशानी कम हो।
जी। हम्म हम्म।
लेकिन देखिए, ये सही है कि अगर दो दिन पानी बंद रहेगा तो Jaipur शहर जो है वो परेशान तो रहेगा और कई इलाके ऐसे हैं जहां पे जो है सबसे ज़्यादा दिक्कत रहने की संभावना है।
हम्म हम्म। ठीक है।
तो ऐसे में अब देखना है कि इन दो दिन की चुनौती से विभाग के अधिकारी है वो किस तरह से पार पा सकते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म
लेकिन चूंकि आज सुबह जो पानी की सप्लाई हुई है, ऐसे में संभव है कि कुछ लोगों ने स्टोरेज किया होगा, क्योंकि समय रहते जलदाय विभाग के जो एडिशनल।
हम्म हम्म। बिल्कुल नरेश, और देखिए कुल मिलाकर ये भी कह सकते हैं कि जो मरम्मत का काम है वो भी यहाँ पर काफी जरूरी हो जाता है, क्योंकि अगर अब यहाँ पर मरम्मत सही तरह से होती हुई दिखाई देगी तो शायद गर्मियों में आमजन को परेशानी का सामना ना करना पड़े। दोबारा।